WTC के फाइनल के नियमों में हमें कुछ बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। दरअसल एक cricket में टर्म है, वो टर्म है सॉफ्ट सिग्नल का। बहुत ही ज़्यादा विवादित टर्म है। इस पर बहुत बड़े बड़े cricket के दिग्गज कंट्रोवर्सी कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हो चुकी है। इससे बहुत लोग बयान भी दे चुके हैं कि भाई इस सॉफ्ट सिग्नल को रहना चाहिए, नहीं रहना चाहिए। बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्सी हो चुकी है। अगर आप हिस्ट्री थोड़ा उठा कर देखें तो आपको पता चलेगा कि इस जो ये जो टर्म है सॉफ्ट सिग्नल, इसने कितना ज़्यादा कंट्रोवर्सी क्रिएट किया है। लेकिन आपको बता दें कि अब सॉफ्ट सिग्नल पहले जो होता था वो रूल अलग था, लेकिन अब सॉफ्ट सिग्नल को ही ख़त्म कर दिया गया है। icc ने सॉफ्ट सिग्नल को पूरी तरह से cricket से ख़त्म कर दिया है। और अब क्या होगा कि थर्ड अंपायर ही ये फैसला लेगा कि कैच आउट है बैट्समैन या फिर नहीं, फील्डर ने कैच पकड़ा है या फिर नहीं। अगर सॉफ्ट सिग्नल की बात करें तो पहले ऐसा होता था, आपको बता दें कि क्या है सॉफ्ट सिग्नल का रूल। पहले ऐसा होता था कि मैच के दौरान अगर कैच आउट है, कैच पकड़ा गया है या कैच नहीं पकड़ा गया है, फील्ड अंपायर जो होता था वो रेफर करता था थर्ड अंपायर के पास। अगर वो थोड़ा सा कंफ्यूज है अपने डिसीजन को लेके, तब भी वो अपनी स्टेटमेंट जो होती थी वो थर्ड अंपायर को बताता था कि वो आउट है या फिर नॉट आउट है। और थर्ड अंपायर तब तक उस स्टेटमेंट को चेंज नहीं कर सकता था जब तक कि उसके पास पुख्ता सबूत ना हो कि बैट्समैन आउट है या फिर नहीं आउट है। लेकिन अब चेंज आ चुका है। इसमें बहुत बड़ा चेंज वो आया है कि इसमें चेंज ये है कि अब फील्ड अंपायर कैच का रिव्यू लेने के लिए अगर थर्ड अंपायर के पास रेफर करता है तो वो अपना सुझाव नहीं देगा। अब थर्ड अंपायर तकनीक के आधार पर रिव्यू करके खुद फैसला सुनाएगा और थर्ड अंपायर के फैसले को ही सही माना जाएगा। आपको बता दें कि ये जो नियम है ये इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच जो टेस्ट सीरीज खेली जाने वाली है उसमें से ये लागू होगा और WTC final में भी इसे हम कहीं ना कहीं देख सकते हैं कि सॉफ्ट सिग्नल का जो यूज़ है वो WTC के फाइनल में यूज़ नहीं किया जाएगा। अगर बात करें वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की तो ये मैच जो है वो India और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला जाएगा। आपको बता दें कि जब पिछली बार वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप खेला गया था तो वो न्यूजीलैंड और India के बीच में खेला गया था। विराट कोहली उस वक्त India की कप्तानी करते थे और उसमें न्यूजीलैंड ने हमें बुरी तरह से हराया था और वो जो खिताब था वो भारत के हाथ से बहुत पीछे छूट गया था। लेकिन इस बार India ये इंटेंट के साथ उतरेगी कि वो इस बार WTC का जो खिताब है वो अपने नाम कर ही ले, क्योंकि भाई देखो इस बार तो कुछ ना कुछ करके ये मैच जो है, ये खिताब जो है वो जीतना ही पड़ेगा India को। वैसे India और ऑस्ट्रेलिया की बात करें, जो ऑस्ट्रेलिया है वो अभी आई थी India के दौरे पर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में और उसमें India ने उसे अच्छे से हराया था। तो सब यही चाहते हैं कि India WTC का जो खिताब है वो अपने नाम करे। बाकी आपका इस पूरे ये जो सॉफ्ट सिग्नल का नया रूल आया है क्या कहना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।